नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। झारखंड हाईकोर्ट में कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की याचिका पर सुनवाई हुई। न्यायाधीश जस्टिस अंबुजनाथ की अदालत में राहुल गांधी की ओर से अधिवक्ता पीयूष चित्रेश और दीपांकर राय ने पक्ष रखा। वहीं नवीन झा की ओर से अधिवक्ता विनोद साहू ने बहस की। सुनवाई के दौरान अदालत ने राहुल गांधी के खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर रोक के आदेश को बरकरार रखा। साथ ही निचली अदालत के रिकॉर्ड को हाईकोर्ट में जमा करने का निर्देश दिया। राहुल गांधी ने 2018 में चाईबासा में कांग्रेस के अधिवेशन में अमित शाह को लेकर टिप्पणी की थी, जिसके बाद भाजपा नेता नवीन झा ने राहुल गांधी के खिलाफ रांची कोर्ट में केस दर्ज करवाया था। इस केस में रांची कोर्ट द्वारा लिए गए संज्ञान को रद्द करने के लिए राहुल गांधी ने झारखंड हाईकोर्ट में गुहार लगाई थी। राहुल गांधी ने 2018 में चाईबासा में कांग्रेस के अधिवेशन में बीजेपी के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा था कि बीजेपी में ही कोई हत्यारा राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है, कांग्रेस में नहीं। इसे लेकर स्थानीय बीजेपी नेता नवीन झा ने रांची की निचली अदालत में केस किया था। बाद में मामला हाईकोर्ट पहुंचा। चाईबासा में बीजेपी नेता प्रताप कुमार ने भी राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि का केस किया था। चाईबासा कोर्ट ने राहुल गांधी के खिलाफ जमानती वारंट भी जारी किया था, जिसे राहुल गांधी ने चुनौती दी थी। फिलहाल दोनों केस झारखंड हाईकोर्ट में पेंडिंग है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।